Hello friend, CG PSC HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा शिक्षक, सहायक शिक्षक, सीजी टेट की कंप्लीट तैयारी एक विशेष रणनीति के तहत करवाई जा रही है, जो आपके पूरे छत्तीसगढ़ में किसी के द्वारा नहीं करवाई जाती है। हमारे बैच में आपको पूरी जवाबदारी के साथ आज से लेकर जब तक पेपर नहीं होगा तब तक पूरी जवाबदारी के साथ आपकी तैयारी करवाई जाती है। Target topic wise test series के माध्यम से, जो न केवल टेस्ट सीरीज है बल्कि ऑलराउंडर है 360 डिग्री में। तो उसी के अंतर्गत आप लोग की डिमांड पे सामाजिक अध्ययन की क्लास स्टार्ट किए थे। कल पहला क्लास हुआ था, आज दूसरा क्लास है। तो कल जिन्होंने पहला क्लास नहीं देखा है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइएगा, सामाजिक अध्ययन का क्लास करके मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, उसमें देख लीजिएगा, ठीक है। आज हम लोग उसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए इकाई 3 का मौर्य साम्राज्य का जितना हुआ था उसके आगे कंप्लीट करेंगे। आपके सिलेबस के अनुसार ही हम लोग करवा रहे हैं, एक भी चीज़ें हम लोग बिना काम के आपका नहीं करवा रहे हैं, वही चीज़ करा रहे हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्लास को पूरा अंतिम तक देखेंगे, ठीक है। बीच में कोई भी छोड़ के मत जाइएगा, हो सकता है आप जो छोड़ के जाएँ वही पॉइंट पेपर में आ जाए, आपको पॉइंट से आपको चुकना पड़ जाए, आपकी पूरी ज़िंदगी इसी एक पॉइंट के आधार पर चलेगी, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि शिक्षक भर्ती की तैयारी में एक एक पॉइंट का वेटेज है, ठीक है। तो देख लीजिएगा। और जिन लोग भी अभी तक हमारे बैच से नहीं जुड़े हैं, आप लोग को फीडबैक भी शेयर किया गया है बैच का सभी लोगों का। तो जिन लोग भी यूट्यूब में देख रहे हैं, एक बार हम लोग को वीडियो भी आज दोपहर में ही डला है फीडबैक वाला, उसको भी देख लीजिएगा कि कैसे बाकी लोगों को बेनिफिट हो रहा है, तो आपको जुड़ना चाहिए करके। ये हमारा नंबर है 75 83 86 44 61, इसमें कॉल या व्हाट्सअप करके आप जुड़ सकते हैं। चलिए लाइव आ चुके हैं हम, जल्दी शेयर कर दीजिए इसको। आप लोग सभी एक एक बार अपने स्टेटस में शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग समय से जुड़ जाए और मज़ा आए हमको भी। ये सिलेबस देखे हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग इकाई 3 से स्टार्ट किए हैं। मौर्य साम्राज्य के बारे में कल हम लोग ने पढ़ा था, राजनैतिक इतिहास, प्रशासक के बारे में पढ़ लिए हैं। आज हम लोग उसके जो भी प्रशासन की जो भी योगदान है, उपलब्धि है, सांस्कृतिक उपलब्धि है, इन सब के बारे में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। ये सिलेबस था आप लोगों का, सिलेबस दिखा के मैं तैयारी करवाता हूँ ताकि आप टू द पॉइंट पढ़ें। और कहीं से भी पढ़ रहे हैं तो आप हमारा बैच जरूर ज्वाइन करें, टेस्ट जरूर दिलाएं ताकि आपकी पता चलेगा। अब आप लोग मौर्य काल के बारे में इतना अच्छे से मैं भी पढ़ा दिया, आप भी पढ़ लिए, अब कल टेस्ट होगा तब पता चलेगा आपकी स्थिति परिस्थिति क्या है, ठीक है। तो देख लीजिएगा, फीस स्ट्रक्चर वही है, 699, 799 और 1299। कोशिश करें 1299 का लेने का ताकि आपका कंटिन्यूटी बने रहे, दोनों बैच में आपका दो दो सब्जेक्ट स्टार्ट होते रहे। एक और सूचना है, सहायक शिक्षक बैच में आप लोग का पर्यावरण स्टार्ट किया गया है। पर्यावरण आज अभी टॉपिक आज डलेगा, ठीक है। आ, कल से उसका तैयारी स्टार्ट कर लीजिए। तो जो भी बुक होंगी आपके पास सबको निकाल के रख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार थोड़ा सा समरी देख लेते हैं, कल क्या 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 पढ़े थे, रिवाइज कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, उसी को आगे बढ़ाएंगे। तो हम लोग ने मौर्य सम्राट आपका स्टार्ट किया था। इसके अंदर जितने भी इम्पोर्टेंट जो शासक थे उनके बारे में हम लोग ने पढ़ा था। सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा था, इसकी स्थापना किन्होंने की थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने। कब की थी, 322 ईसा पूर्व में। किसकी सहायता से, तो चाणक्य की सहायता से, अपने गुरु के, ठीक है। और इनको क्या कहा जाता था, सेंडोकोटस कहा जाता था, ठीक है।
और क्या था, इन्हें जस्टिन ने क्या बोला था, केवल रिवाइज करा रहा हूँ ना। जस्टिन ने क्या बोला था, डाकुओं का गिरोह कहा था चंद्रगुप्त मौर्य के जो विशाल सेना था उसको, ठीक है। और इनके दरबार में वो आए थे कौन, ठीक है, ये इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। उनके विवाह कब हुआ था, तो उनका विवाह जो सेल्यूकस निकेटर से युद्ध हुआ था, तो युद्ध में सेल्यूकस निकेटर हार गया था और अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त के साथ करवा दिया था। फिर ये 500 हाथी भेंट दिया था कौन, चंद्रगुप्त सेल्यूकस को, ठीक है। मेगास्थनीज आया था, जो आपको बता रहा था अभी कि उसके दरबार में कौन आया था, मेगास्थनीज आया था, जो कौन भेजा था, सेल्यूकस निकेटर भेजा था। इंडिका उसके ग्रंथ का नाम था, ठीक है। और कितने भागों में ये बांटा था मेगास्थनीज, तो 7 भागों में। कल जिन लोग देखे होंगे उनको तो अभी रिवाइज हो जा रहा होगा। इनकी राजधानी क्या थी, पाटलिपुत्र थी, ठीक है। फिर क्या किया अशोक, क्या है, जैन धर्म को अपना लिए, और किसके सानिध्य में, तो भद्रबाहु, नाम याद रखेंगे, भद्रबाहु के प्रभाव में ये जैन धर्म को अपना लिए और श्रवणबेलगोला चले गए और वहां जाके संलेखना से अपने प्राण त्याग दिए, तो उनकी मृत्यु तक पहुंच गए थे। अब कौटिल्य ने किसी भी राज्य के लिए 7 आवश्यक तत्व बताए थे। क्या क्या बताए थे, स्वामी, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड और मित्र। ये 7 चीज़ें किसी भी राज्य को अच्छे से चलाने के लिए जरूरी था, ठीक है, तो इसको बताया था। समाहर्ता शब्द का उल्लेख आया है, जिसका अर्थ होता है समस्त स्रोत से राजस्व वसूल करने वाला, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर उसका बेटा आया बिंदुसार, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद बिंदुसार आया, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बाद कौन बैठा, पाटलिपुत्र की गड्डी पर बिंदुसार बचा, ठीक है, बैठा, ठीक है। इसको क्या क्या नाम से जानते थे, तो अमित्रोचेटस और अमित्रघात, ये दो नाम से इसको जाना जाता था बिंदुसार को। वायु पुराण में भी उल्लेख हुआ है कि बिंदुसार भद्रसाल और जैन ग्रंथों में सी सेन कहा जाता था। तो वायु पुराण में क्या बोला, भद्रसाल बोला इसी को, बिंदुसार को, और जैन ग्रंथों में सी सेन बोला है। ये पढ़े हैं कल का। आगे देखते हैं, देखिए कि मौर्य जो चंद्रगुप्त मौर्य था वो जैन संप्रदाय अपनाया, ये आजीवक संप्रदाय अपनाया बिंदुसार, ठीक है। और एक ज्योतिषी भी इसके यहाँ निवास करता था। इसका उल्लेख किस में है, तो दिव्यादान में है, ठीक है। और इसके शासनकाल में 2 विद्रोह हुए। अभी इसके 2 बेटे थे, सुसीम और अशोक को भेजा। सुसीम गया लेकिन कंट्रोल नहीं कर पाया, अशोक गया कंट्रोल कर लिया। तो अशोक को क्या किया, अवंती के में हुआ था विवाद, तो अवंती को कंट्रोल कर लिया, उसको जीत लिया। तो अशोक को फिर यहाँ का राज्यपाल बना दिया अवंती का, ठीक है। फिर यही जाके अशोक क्या बनेगा, बिंदुसार के बाद राजा बनेगा, ठीक। और इसके समय कौन था, तो एंटीओकस प्रथम ने डाईमेकर को भेजा था, डाईमेकस, ठीक। फिर आ गया अशोक। तो बिंदुसार की मृत्यु के बाद भाई जो संभाला था उसी को मिलेगा अगला। और ऐसा भी माना जाता है कि अशोक के 100 भाई थे, टोटल 100 भाई थे, उसमें 99 को निपटा दिया था, अकेले अपना बचा था तो राजगद्दी को लिया था, ऐसा माना जाता है। किसके अनुसार, सिंहली अनुश्रुति के अनुसार, ये भी बताया हूँ, ठीक है।
कब राजगद्दी पर बैठा अशोक? तो 269 ईसा पूर्व, ठीक है। इसकी भी राजधानी पाटलिपुत्र थी, ठीक। और इसको क्या क्या बोलते थे? देवनाम प्रिय बोलते थे, देवनाम प्रियदर्शी बोलते थे। हम लोग केवल रिवाइज कर रहे हैं, कल की क्लास में ये इसको पूरा डिटेल से पढ़े हैं ना, तो जिन लोग भी आज पहली बार जुड़े होंगे बोल रहे होंगे कि सर तो बहुत फास्ट पढ़ाते हैं, हम लोग रिवाइज कर रहे हैं ना, अभी आगे पढ़ेंगे। पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन के नाम से जानते हैं, ठीक है। भभरू शिलालेख में उसके व्यक्तित्व, व्यक्तिगत नाम का उल्लेख है अशोक करके, भभरू शिलालेख। कश्मीर में श्रीनगर बसाया था। तेरहवें शिलालेख में इसके कलिंग विजय के बारे में बताया है, और यही कलिंग विजय कब हुआ था? दो सौ इकसठ में। और इसी के बाद दो सौ इकसठ ईसा पूर्व ना, इसके बाद ये सब चीज़ छोड़ देगा, युद्ध नीति को छोड़कर धम्म नीति अपनाएगा। कल की याद आ रहा है ना सब, ऐसी रिवाइज करना बहुत जरूरी है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, आगे भी पढ़ेंगे, पुराने को भी दस मिनट रिवाइज कर लेंगे। तो दस मिनट नया रिवाइज और तीस मिनट लगभग आपका नया पढ़ेंगे, चालीस मिनट लगभग क्लास खींचेंगे, ठीक है। और कोशिश कीजिएगा जिन लोग नोट्स बना रहे होंगे नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपका याद रहे और पाँच मिनट आप रिवाइज कर पाएँ। तो दो सौ इकसठ ईस्वी में कलिंग युद्ध हुआ, उसके रक्तताप से पीड़ित हो गया और बोले कि अब से मैं ये युद्ध युद्ध नहीं करूँगा और बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। देखिए पहले जैन धर्म का ग्रहण किया चंद्रगुप्त मौर्य, फिर आए आपके बिंदुसार, वो क्या ग्रहण किया आपके आजीवक संप्रदाय, उसके बाद है अशोक, अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया। सीरी अनुश्रुति के अनुसार दीपवंश महावंश के अनुसार निग्रोध में अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया, ठीक है, निग्रोध ने किया था इसको, ठीक है, बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था, ठीक। और मोगली पुष्प मोगली पुष्प तिस्क के संपर्क में आकर ये बौद्ध पूर्ण बौद्ध धर्मी बन गए थे, ठीक है। तो यही कलिंग युद्ध के बाद इन्होंने भेरी घोष को छोड़कर धम्म घोष अपनाया था, ये सब याद रखिएगा, रिवाइज मैं करवा दे रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट दिख रहा है मेरे को, ठीक है। अशोक स्तंभ कहाँ है आपको पता है कि उत्तर प्रदेश के सारनाथ में, जो आपके झंडा में भी बना रहता है, चौबीस टिलियाँ वाला है, ये सब बना है ना, ठीक है। और यही है, ये पहला भारतीय शासक था जिसने क्या किया था, हमनी शासक डेरियस प्रथम के जैसे अपने जनता को कुछ भी संबोधित करना लगता था तो सीधा शिलालेख या अभिलेख गुदवा देता था, ठीक है, शिलालेख लगवा देता था, उसी के द्वारा वो संबोधित करता था। और ये वाला याद रखिएगा, टोपरा और मेरठ ये दोनों स्तंभों को फिरोज शाह तुगलक दिल्ली लेकर आया था, ठीक है। और इनके सभी जो अशोक के जो अभिलेख हैं सब देखेंगे कौन कौन सा अभिलेख है अभी, ठीक है, चौदह अभिलेख के बारे में देखेंगे। इनके अभिलेख क्या प्राकृत भाषा में है, इसको याद रखिएगा। लिपि क्या है, ब्राह्मी और खरोष्ठी दोनों हैं, ठीक। और अशोक चक्र को धर्म चक्र का वर्णन करता है जिसमें चौबीस तिलियां हैं, ये सब याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, अगला इसको भी एक बार रिवाइज कर लीजिए। अशोक के अभिलेखों की खोज किसने किया था? तैली पैंथर ने किया था, ठीक। सबसे पहले पढ़ा कौन? तो जेम्स प्रिंसेस ने पढ़ा, कब? अठारह सौ सैंतीस को, ठीक। अशोक ने सांची स्तूप का निर्माण करवाया था। कलिंग की राजधानी तोसली थी, इसको अशोक जीता था ना।
अशोक ने नेपाल में ललितपत्तम नगर बसाया था, ठीक, याद करते जाइए, रिवाइज होते होगा। अब अशोक के दो बेटे बेटी थी, इसके कई बेटे बेटे थी, अलग देखेंगे हैं, कल का हम लोग आपको बताया था अलग अलग पत्नी की। तो एक पत्नी थी, उनकी दो बेटे थे, एक पुत्र महेंद्र, पुत्री संघमित्रा। इनको श्रीलंका भेजा था प्रचार प्रसार के लिए, किसके? बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। कौशाम्बी स्तंभ को अकबर इलाहाबाद लाया था, दो ठो वहाँ पढ़े, ठीक है, टोपरा वाला। यहाँ इसको याद रखिए, कौशाम्बी अब स्तंभ को कौन लाया था? तो अकबर लाया था इलाहाबाद, जिसे अशोक ने स्तंभ लेख उल्लेखित करवाया था, उत्कीर्ण करवाया था, ठीक है। तो अशोक का एक स्तंभ लेखा है कौशाम्बी स्तंभ, उसको अकबर कहाँ लेके आ गया? इलाहाबाद, बाद में ना, इसके जाने के बाद। आगे देखते हैं, ये बौद्ध धर्म अपनाने से पहले भगवान शिव का पूजा करता था अशोक, ठीक है। और ये अपने पिता के याद में आजीवक संप्रदायों के लिए भी बराबर की पहाड़ी में, जो महाराष्ट्र में है ना, गुफा का निर्माण कराया था। कौन कौन सी गुफा? कर्ण गुफा, चौपार गुफा, सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी, ये सब। अशोक ने लुम्बिनी को धार्मिक करों से मुक्त कर दिया था, ठीक है। धार्मिक करों से किसको मुक्त किया था, कौन सा स्थल, तो याद रखेंगे कौन से स्थल है, तो इसको अच्छे से याद रखिएगा आप लोग, लुम्बिनी, ठीक है। वहाँ घूमने गया था दसवें साल, पढ़ेंगे आगे आपको, ठीक है। और क्या क्या स्थापना किया था, कहाँ कहाँ तक इसका साम्राज्य था, तो असम को छोड़ दीजिए जिसको पहले कामरूप बोलते थे, और दक्षिण भारत को, बाकी संपूर्ण भारत में इसका साम्राज्य विस्तृत हो गया था। ये उनकी पत्नियों के बारे में बताया था, उसकी माता के बारे में बताया था वो। अशोक की माता का नाम क्या था? सुभद्रांगी था, ठीक है, जो ब्राह्मण की पुत्री थी। इन्होंने दो कानून बड़े बड़े लागू किए थे, व्यवहार समता और दंड समता, ठीक। सारे रिवाइज कर रहे हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, जिन लोग नए देख रहे हैं बोल रहे होंगे सर तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बस पढ़ के सुना रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, रिवाइज कल का पढ़ चुके हैं ना। असंगी मित्रा और कारुवाकी, ये अशोक की पत्नियां थी। इनका कारुवाकी की पुत्र का नाम क्या था? तीवर था। और एक और पुत्री थी नाम देवी, जो महेंद्र पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्र जो श्रीलंका भेजे थे वो नाम देवी की, ठीक है, नाम देवी के पुत्र थे। और आगे क्या देखते हैं, अशोक ने दसवें वर्ष बोध गया की यात्रा की, बीसवें वर्ष लुम्बिनी की यात्रा की, और बीसवें वर्ष गया था तब क्या कर दिया था, उसको कर मुक्त कर दिया था। ये सब चीज़ें थी, कल पढ़ चुके हैं सबको, ठीक है। और कुछ, हाँ ये वाला पूछता है, ये वाला इम्पोर्टेंट है, राज्याभिषेक से संबंधित इसके बारे में उल्लेख कहाँ हुआ है, तो मास्की लघु शिलालेख में अशोक ने स्वयं को बुद्ध शाक्य कहा है, ठीक है। टेलीपेंथा देख ही लिए थे, उसकी खोज किया था, ठीक। और अशोक के बाद इसका पुत्र कुणाल शासक बना। और इसका अंतिम शासक कौन थे इस वंश के, मौर्य साम्राज्य के बृहदत्त, याद रखिएगा। अब बृहदत्त की फिर हत्या कर देगा, उसका सेनापति शुंग वंश की स्थापना करेगा। ये हम लोग ने जितने इंपॉर्टेंट राजा थे कल पढ़ चुके थे, ठीक है, और अभी रिवाइज भी हो गया होगा दस मिनट में। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे मौर्य प्रशासन। अब तो देख लिए राजाओं के बारे में, अब यहाँ प्रशासन चलता कैसे था, क्या क्या व्यवस्था था, किससे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, तो इसको कवर करेंगे। आपको एक बार और फिर से याद दिलाना चाह रहा हूँ कि हम लोग केवल वही चीज़ कर रहे हैं जो आपके शिक्षक भर्ती के लिए, सीजी टेट के लिए, इंपॉर्टेंट है और सीजी व्यापम लेवल पे, ठीक है, जो यहाँ के हमारे छत्तीसगढ़ के लिए, ठीक है। तो चलिएगा शुरू करते हैं आज की क्लास। यहाँ से आज की क्लास स्टार्ट हो रही है। चलिएगा तो मौर्य प्रशासन के बारे में देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग को देखना पड़ेगा कि उनके अधिकारी तंत्र, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था, क्योंकि हर चीज़ इसी के थ्रू चलता है। आपको पता है कि शासन प्रशासन चलाने के लिए एक एडमिनिस्ट्रेशन तंत्र होता है, उसी के अंतर्गत चलता है। तो सबसे पहला पॉइंट हम लोग देखेंगे केंद्रीय अधिकारी तंत्र, सेंट्रल ब्यूरोक्रेसी, ठीक है। तो देखिएगा भारत में पहली बार केंद्रीकृत सत्ता स्थापित हुई। इससे पहले आपको पता है कि छोटा छोटा छुटपुट रूप में सभी राजा लोग शासन करते थे। एकमात्र ऐसा ही था जो असम को छोड़ के और दक्षिण भारत को छोड़ के सभी राज्यों को जीतकर एक अपना वर्चस्व स्थापित किया था। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, और मौर्य वंश की स्थापना की थी। देखिए राजा तो सर्वशक्तिमान होने के बावजूद भी निरंकुश नहीं था, मतलब ऐसा उसके में थोड़ा भी घमंड नहीं था कि मैं ही तो पूरा सम्राट हूँ, भारत मेरे अंडर है तो मैं ही अपने हिसाब से करूँ, ऐसा कुछ नहीं था। वो पूरा बाकायदा एडमिनिस्ट्रेशन बना के रखा था, केंद्रीय अधिकारी तंत्र बना के रखा था, जिसके माध्यम से वो शासन करता था। तो राजा क्या है, उच्च अधिकारियों के माध्यम से शासन चलाता था। सबसे ऊंचे अधिकारी तीर्थ कहलाते थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मौर्य प्रशासन में सबसे ऊंचे अधिकारी को किस नाम से जाना जाता था? देखिएगा मैं आपको क्वेश्चन भी बता रहा हूँ तो ध्यान से सुनिएगा, यही मेन है मेरे क्लास का कि मैं आपको क्वेश्चन उस पॉइंट से ही बता देता हूँ कि क्या बन सकते हैं, ठीक है। तो मौर्य साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य में जो मौर्य अधिकारियों के अंतर्गत सबसे ऊंचे पद के अधिकारी को किस नाम से जाना जाता था? तीर्थ, याद रखिएगा। टोटल उनके जो एडमिनिस्ट्रेशन में कितने तीर्थ थे? तो 18 तीर्थ थे, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इन 18 तीर्थों के अलावा 26 विभागाध्यक्षों का भी उल्लेख अर्थशास्त्र में हुआ है। अब अर्थशास्त्र किसका? तो उनके गुरु, ठीक है, कौटिल्य, ये लिखे थे, ठीक है, चाणक्य, ठीक। तो उनके अर्थशास्त्र में 26 विभागों के अध्यक्षों का भी उल्लेख है, अलग अलग विभाग में बटा हुआ था, ठीक। आगे देखते जाइएगा, ध्यान से सुनते जाइएगा पूरा अंतिम तक। विभागाध्यक्ष प्रायः तीर्थों से कनिष्ठ अधिकारी का वर्ग था, मतलब सबसे ऊपर तीर्थ थे, तीर्थ के अंतर्गत अलग अलग विभाग बटे हुए थे, उसके विभागाध्यक्ष थे, उसके नीचे वाला पद था, ठीक है, कनिष्ठ, जो मौर्य प्रशासन का प्रमुख अंग थे, जिन्हें अड़तालीस हजार पर्ण महीने दिए जाते थे। देखिएगा तो इनको कितना पेमेंट मिलता था, ये किसके लिए है? विभागाध्यक्ष को के लिए है। जो विभागाध्यक्ष थे उन्हें कितना मिलता था? अड़तालीस हजार पर्ण। उस टाइम की राशि की जो वो क्या थी, मात्रा पर्ण थी, तो अड़तालीस हजार पर्ण प्रति महीने दिए जाते थे।
अब जो हम लोग पढ़ें कि जो तीर्थ या अधिकारी और उनसे संबंधित विभाग, उसको देख लेते हैं। डायरेक्ट पूछता है क्वेश्चन इसे, कौन से विभाग से संबंधित या किस विषय से संबंधित मंत्री हैं करके, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं अमात्य। ये तो मंत्री होता था, इसका कोई पर्टिकुलर विभाग नहीं होता है, ये सभी विभाग को देख सकता है। मेन राजा का मंत्री होता था अमात्य। दूसरा होता है पुरोहित, तो ये दोनों एक ही में आता है, अमात्य और पुरोहित दोनों को एक साथ बोल देते हैं। ये प्रधानमंत्री होता था, प्रधानमंत्री को ही अमात्य बोला जाता है, और जो पुरोहित होता था उसको धर्माधिकारी भी बोलते थे, ठीक है। तो दोनों याद रखिए, अमात्य बोलेगा प्रधानमंत्री, पुरोहित इसको धर्माधिकारी बोलते हैं। और जनरली जो अमात्य होता था वही पुरोहित होता था, इसीलिए एक साथ इसको दिया गया है। इसको समझिएगा आप लोग, क्वेश्चन घुमा पूछ सकता है। जनरली जो अमात्य होता था वही पुरोहित का काम करता था, इसीलिए उसको प्रधानमंत्री और पुरोहित को धर्माधिकारी बोलता था। तो दोनों एक ही व्यक्ति होते थे, कहीं कहीं अलग भी हो सकते हैं, इसीलिए अलग से याद रखिएगा। अमात्य बोलेगा प्रधानमंत्री, पुरोहित बोलेगा तो प्रमुख धर्माधिकारी, धर्म का प्रमुख अधिकारी। फिर आते हैं समाहर्ता, इसके बारे में हम लोगों ने उल्लेख पढ़ा हूँ, आपको बताया था कल के क्लास में। तो राजस्व विभाग का जो सबसे मेन अधिकारी होता था प्रधान राजस्व विभाग का, उसको बोलते हैं समाहर्ता। फिर आते हैं सन्निधाता। सन्निधाता किसको बोलते थे? कोषाध्यक्ष, जहाँ पूरा सोना चांदी जितना खजाना रखा जाता था उसका जो अध्यक्ष रहता था, उसका देख रेख करने वाला, उसको बोलते थे सन्निधात्रा, ठीक है, धाता, सन्निधाता, ठीक है। तो याद रखिएगा, सारे आए हुए एकदम इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आ सकते हैं उन सभी फैक्टों का निचोड़ है ना। प्रदेष्ठा, प्रदेष्ठा को ये फौजदारी मामलों को देखता था, ठीक है। नायक क्या होता था? सेना का संचालक करता था। जब ना ये पूरा कंप्लीट करने वाला तो एमसीक्यू लगाएंगे तब आपको मजा आएगा। और कल टेस्ट होना ही है, ठीक है, कल टेस्ट भी दिलाइएगा। टेस्ट में मैं ऑल लेवल का कवर करूंगा ना, ये नहीं कि जो पढ़ाना वही चीज़ आएगा टेस्ट में। कोशिश करूंगा इतना तो मैं यहाँ कवर करा दिया, इससे बढ़ के और कोई फैक्ट हो जो डायरेक्ट क्वेश्चन के माध्यम से कवर हो जाए तो उसको भी मैं क्वेश्चन में डाल दूंगा, तो नया क्वेश्चन भी रहेंगे, ठीक है। आगे देखिएगा नायक का क्या होता है, सेना का संचालक जो करता था उसको नायक बोलते हैं। कर्मांतिक ये किसको बोलते हैं? तो उद्योग धंधों का प्रधान निरीक्षक, जो उद्योग धंधे उस समय चलते थे उनको निरीक्षण करते थे, उनका जो मेन होता था उसको बोलते थे कर्मांतिक, याद करते जाइएगा। फिर अगला है व्यवहारिक। व्यवहारिक किसको बोलते हैं? जो दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश रहता था उसको व्यवहारिक बोलते थे। व्यवहार न्यायालय भी बोलते हैं ना, अभी भी बोलते हैं, ठीक है। दो होते हैं, फौजदारी और दीवानी, दोनों में अंतर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। दीवानी, दीवानी और फौजदारी मामले क्या क्या होते हैं इसको समझ के आइएगा आप लोग, ठीक है। होमवर्क है आप लोग के लिए। और जिसको पता होगा फौजदारी और दीवानी मामले क्या क्या होते हैं, क्या, कौन सा बंटवारा वाला रहता है, कौन सा लड़ाई झगड़ा वाला रहता है, जिसको कमेंट में आप लोग डालिएगा। देखता हूँ कि कितने लोग मेहनत करते हैं, तो बताइएगा कमेंट में, ठीक है। लास्ट में आगे देखते हैं व्यवहारिक। व्यवहारिक क्या होता था? दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश। दंडपाल, दंडपाल किसको बोलते हैं? तो सेना की सामग्रियों को जुटाने वाला प्रधान अधिकारी, मतलब जो सेना को क्या क्या सामग्री चाहिए उसके युद्ध के लिए, उसके खाने पीने के लिए, जो हर प्रकार की जो सामग्री जुटाता था उसको दंडपाल बोलते थे। तो दंडपाल उनके देखरेख के लिए रहता था, मान के चलो सेना को जो भी उसको सामग्री चाहिए वो कौन जुटाएगा, सब चीज़ कौन लाएगा, सब व्यवस्था कौन करेगा, तो दंडपाल कहलाएगा करेगा, ठीक है। फिर अंत आगे देखते हैं अंतपाल। अंतपाल, दंडपाल देख लिए। अंतपाल क्या होता है? सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक। सीमावर्ती दुर्ग मतलब जो ये महल हो गया, इसके आसपास जो दुर्ग मतलब किले बने होते हैं, किले, किले को ही दुर्ग बोला जाता है। तो इसका जो रक्षा करता था उसको बोलते हैं अंतपाल, ठीक है। नागरक, नागरक क्या होता है? नगर का प्रमुख अधिकारी। नाम से इस पर है नागरक मतलब नगर का प्रमुख अधिकारी। आगे देखेंगे प्रशास्त्री, ये क्या होता है? राजकीय कागजातों को सुरक्षित रखने वाला। जो भी कागजात होते थे राजकीय कागजात, उसको सुरक्षित कौन रखता था, ठीक है, तो ये रखता था प्रशास्त्रित। राजकीय आज्ञाओं को लिपिबद्ध करने वाला प्रधान अधिकारी, मतलब बाल सब अभी के वो जैसे लिपिक होते हैं, अभी जैसे लिपिक होते हैं, क्लर्क होते हैं, उसी प्रकार के थे ये, ठीक है। आगे देखते हैं दैवारिक। दैवारिक क्या होता था? ये राजमहल की देखरेख करने वाला। देखिए दुर्ग को बा की जो महल है उसके किला का तो देख रेख जो करता था अंतपाल बोलते हैं उसको, और जो महल का देख रेख करता था अंदर का, उसको बोलते थे दैवारिक, राजमहल की देखरेख करने वाला। फिर है अंतर्वर्षिक। अंतर्वर्षिक किसको बोलते थे? तो सम्राट के अंगरक्षक सेना का प्रधान, जो सम्राट के रक्षक लोग उसके आगे पीछे जो घूमते रहते थे उसके जो मुखिया होते थे उसको बोलते हैं अंतर्वर्षिक। आगे देखते हैं पौर। पौर किसको बोलते हैं? प्रांतीय शासन को, जो प्रांतीय शासन को पौर बोला जाता है। तो ये इतने सारे वर्ड थे जो आपको याद होने चाहिए। स्क्रीनशॉट लेके नोट्स बना लीजिएगा, मैं बार बोल रहा हूँ, अगर आप मौर्य काल का नोट्स बनाएंगे तो आपका सात आठ पेज में बन जाएगा, जो आपके परमानेंट काम आएगा हमेशा के लिए, जीवन भर के लिए, ठीक है। तो वाइट पेज वेज में होगा या कॉपी में आप बना लीजिएगा। कोशिश करें कि पेज में बनाने का, ताकि कॉपी में आप बनाते हो तो कॉपी कहाँ चले जाता है एक साल बाद पता नहीं चलता। पेज में बनाया रहता है स्टेपलर मार के एक फाइल में लगाते जाइए, प्रोजेक्टर प्रोजेक्ट फाइल वाला आता है ना, उसी फाइल में लगाते जाइए, ताकि आपको जो भी रिवाइज करना है उस पेज से निकालो, घूम घूम के एक पेज को पढ़ लो, रिवाइज, ठीक है। तो अब देखते हैं, देखिएगा पहले वो देख लिया। अब अध्यक्ष, जो अध्यक्ष बनाए थे ना बहुत सारे अलग अलग विभाग के अध्यक्ष, तो उसको क्या क्या बोलते थे अध्यक्ष को देख लेते हैं, वो तीर्थ थे, तीर्थ बारे में, ठीक है। अब अध्यक्ष के बारे में देख लेते हैं। तो पंड्याध्यक्ष, पंड्याध्यक्ष किसको बोलते हैं? वाणिज्य विभाग का अध्यक्ष। एक क्वेश्चन बनते हुए है ना, दोनों में से ध्यान रखिएगा। तो पंड्याध्यक्ष किसको बोलते हैं? वाणिज्य विभाग का अध्यक्ष। सूराध्यक्ष किसको बोलते हैं? तो आबकारी विभाग का अध्यक्ष। आबकारी मतलब जानते हो ना, दारू शराब, ठीक है, उसी को बोलते हैं आबकारी विभाग। तो आबकारी विभाग के अध्यक्ष को सूराध्यक्ष, ठीक है, वाणिज्य विभाग को पंड्याध्यक्ष। आप शॉर्टकट में इसको याद कर सकते हैं अपने हिसाब से ट्रिक बना के, ठीक है। दारू और पी के सूरा जैसे जो किचन में पड़ा रहता है, ठीक है, तो आबकारी विभाग में कौन रहेगा? जो अध्यक्ष है वो खुद पी खा के पड़े रहेगा, कहाँ पड़ेगा? सुअर जैसे। तो सूरा अध्यक्ष। ऐसे ऐसे शॉर्टकट बना लीजिएगा ताकि आप ऑब्जेक्टिव देखते साथ आपके दिमाग में मजा आ जाए, ठीक है।
सुनाध्यक्ष, बूचड़ खाने का अध्यक्ष, बूचड़ खाने में जहाँ गाय भैंस ये सबको मारते थे बूचड़ खाने में, ठीक है, तो उसको बूचड़ खाने बोलते थे। तो उसका अध्यक्ष क्या है, तो सुनाध्यक्ष। तो बूचड़ खाने में कुछ जाता है तो सुना पड़ जाता है, उसको मार देते हैं, तो सुनाध्यक्ष बूचड़ खाना। गणिकाध्यक्ष, गणिकाओं का अध्यक्ष, ठीक है। सीताध्यक्ष, कृषि विभाग का अध्यक्ष, ये पूछता है सीताध्यक्ष, कई बार पूछा गया है, शायद तक पिछले बार भी आया था शिक्षक भर्ती में। सीताध्यक्ष कृषि विभाग का अध्यक्ष होता है, या किसी व्यापम के एग्जाम में भी रिसेंटली में आया था। सीताध्यक्ष कृषि विभाग का अध्यक्ष, याद रखिएगा। अकराध्यक्ष, ये खान विभाग का अध्यक्ष है। कुव्याध्यक्ष वनों का अध्यक्ष, दो बार तीन बार पढ़ोगे तो आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। कुव्याध्यक्ष क्या है, वनों का अध्यक्ष। कोष्टा कोष्ठगाराध्यक्ष, कोष्ठागार का अध्यक्ष, ठीक है। आगे देखते हैं, ये बस सुनते जाइए, एक ऑब्जेक्टिव कभी आ गया तो बन जाएगा। आयुधराध्यक्ष, आयुधरागाराध्यक्ष, आयुधगार का अध्यक्ष, ठीक है, अजीब सा है, देख के रहिए। शुल्क अध्यक्ष, जो शुल्क लेते हैं, व्यापार कर वसूलने वाला, ये इंपॉर्टेंट है। जो शुल्क टैक्स लेते हुए हैं व्यापार में, उसको शुल्काध्यक्ष बोलते हैं। सूत्राध्यक्ष, जो सूत्र, सूत्राध्यक्ष, कटाई बुनाई विभाग का अध्यक्ष, ये भी इंपॉर्टेंट है। सूत्राध्यक्ष जो कटाई बुनाई विभाग रहता है उसके अध्यक्ष को सूत्राध्यक्ष बोलते हैं। लोहाध्यक्ष, जो धातु विभाग का अध्यक्ष वो लोहाध्यक्ष। लक्षणाध्यक्ष, छापे खाने का लक्ष्य अध्यक्ष है, छापा खाना जहाँ, अब ये कई प्रकार से इसका अर्थ निकाल सकते हैं, इसके डिटेल में मैं बाद में बताऊंगा देख के, ठीक है। छापा खाना कई प्रकार के होते थे, युद्ध से संबंधित होते थे, छापने वाला भी होते थे, ठीक है, छापे खाना, ठीक है। बस याद रखिएगा, लक्षणाध्यक्ष छापे खाना का अध्यक्ष, ये, ये आपका ऑप्शन में रहेगा। गो अध्यक्ष पशुधन विभाग का अध्यक्ष, ठीक है, गो अध्यक्ष पशुधन विभाग, ये नाम से स्पष्ट है। विविधताध्यक्ष चारगाहों का अध्यक्ष। आपको एक बार और क्लियर करते हैं, हम लोग को इतिहास में पीएचडी नहीं करना है मौर्य साम्राज्य में, हमको केवल शिक्षक भर्ती निकालना है और एक पोस्ट लेना है, सीजी टेट निकालना है, क्वालिफाई होना है, हम उसी लेवल पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो डिटेल जाने की जरूरत नहीं है, जहाँ पे जितना डिटेल की आवश्यकता है मैं आपको प्रदान करवा रहा हूँ, ठीक है, चलेगा। मुद्राध्यक्ष किसको बोलते हैं, पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष, ये इंपॉर्टेंट है, कई लोग इसको गलत कर देते हैं, कोष या जो कोषाध्यक्ष, कोषालय, ये सब का डाल देते हैं, पैसा वाला है करके, लेकिन मुद्राध्यक्ष याद रखेंगे पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष होता है, ठीक है। नवाध्यक्ष क्या होता है, जहाज रानी विभाग का अध्यक्ष, ये भी याद रखेंगे। नवा मतलब नाव, नाव चलाते हैं ना, नाव, ठीक है, तो नाव मतलब जहाज रानी विभाग के अध्यक्ष को नवा अध्यक्ष बोलते हैं। पत्तनाध्यक्ष किसको बोलते हैं, बंदरगाहों का अध्यक्ष, पत्तन बोलते हैं, पत्तन मतलब बंदरगाह ही होता है, तो पत्तनाध्यक्ष मतलब बंदरगाहों का अध्यक्ष। फिर है संस्थाध्यक्ष, व्यापारिक मार्गों का अध्यक्ष। संस्थाध्यक्ष किसको बोलते हैं, जो व्यापारी जिस मार्ग से जाएंगे उसके अध्यक्ष रहता है, कौन डिसाइड करेगा कितना टैक्स लेंगे क्या लेंगे, ये सबको देखने के लिए, मार्गों को देखने के लिए जो अध्यक्ष रहता था उसको बोलते हैं संस्थाध्यक्ष। फिर देवताध्यक्ष, धार्मिक संस्थाओं का अध्यक्ष। पोताध्यक्ष, माप तौल का अध्यक्ष।
आगे देखेंगे मानाध्यक्ष, दूरी और समय से संबंधित साधनों को नियंत्रित करने वाला अध्यक्ष। तो जो दूरी हो गया और समय हो गया, इससे संबंधित जो भी साधन है उसको नियंत्रित करने वाला मानाध्यक्ष। तो कुछ कुछ इसमें इंपॉर्टेंट है, सभी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बार आप, आप देख लिए तो कुछ भी कहीं से भी पूछेगा तो आपको ऑब्जेक्टिव में ऑप्शन देख के बन जाएगा। तो इसको आराम से लिख लीजिएगा और एक बार बीच बीच में आपको रिवाइज में करवाते रहूँगा, फिर आपका सेकेंड बैच में भी चलेगा। जब हम लोग उसमें सामान्य सामान्य अध्ययन करेंगे, सामान्य ज्ञान पढ़ेंगे, समा-, सहायक शिक्षक में, तो भी आपको रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग ने पहला देख लिया आपका जो इनके एडमिनिस्ट्रेशन, केंद्रीय अधिकारी तंत्र। देखिए पहला पॉइंट केंद्रीय अधिकारी तंत्र। अब सेकेंड पॉइंट देखेंगे प्रशासन के अंतर्गत इनका प्रांतीय शासन, ठीक है, कैसे कैसे प्रांत में बटा हुआ था, क्योंकि देखिए जैसे पूरा भारत है तो अलग अलग राज्य में बटा है ना, अलग अलग प्रांत बोलते हैं, राज्य में बटा है, फिर उसके अनुसार वहाँ अलग राजा राज करता था, बैठाते हैं, सबको एक ही जगह नहीं देख सकते। हम मोदी यहाँ से देखते हैं, सबको अलग अलग मुख्यमंत्री बैठाए हैं, तो ऐसे करके प्रांताध्यक्ष भी प्रांत में कैसे शासन होता है इसको डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चलेगा, बने रहिएगा, अंतिम तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जितने लोग देख रहे हैं, और लास्ट में अपना फीडबैक जरूर दिया करें क्लास के बाद आपको कैसा लग रहा है, ताकि हम लोग और उत्साह के साथ नेक्स्ट क्लास ले आए, ठीक है। अभी और करेंगे, अभी समय और बचा हुआ है, ठीक है, चलेगा। तो स्टार्ट करते हैं मौर्य साम्राज्य में प्रांतीय शासन, ठीक है। तो देखिएगा जैसे मैं आपको बताया कि जैसे भारत को छोटे-छोटे राज्यों में सुविधा के लिए बांटा, उसी प्रकार मौर्य प्रशासन में सुविधा के लिए साम्राज्य को पांच प्रांतों में विभाजित किया गया था, जिन्हें चक्र कहा जाता था। तो ये याद रखिएगा, चक्र किन्हें कहते हैं, तो जो मौर्य मौर्य साम्राज्य में प्रांतों को चक्र कहा जाता था, ये पूछता है। क्वेश्चन बनेगा आपका, मौर्य साम्राज्य में प्रांतों को किस, किस नाम से जाना जाता था? चक्र, ठीक है। कितने प्रांत थे या कितने चक्र थे? तो पांच। ये दो क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे आपके, ठीक है। आगे जैसे हमारे यहाँ राज्य में मुख्यमंत्री होते हैं, ठीक है, वहाँ के और राज्यपाल होते हैं, दोनों होते हैं ना। प्रांतों का शासन प्राय राजवंशी कुमारों के हाथों में दिया जाता था। जो अलग अलग राजवंशी कुमार रहते थे उनको दे देते थे। जैसे आपको बताया था कि बिंदुसार के दो बेटे थे, ठीक है, कौन कौन थे? ससीम और अशोक, ठीक। तो अशोक को दे दिया था, अवंती जीता तो वहाँ का राजा बना, राज्यपाल बना दिया था, ठीक है। तो जैसे अशोक राजा बनने के पूर्व अवंती का राजकुमार या राजकुमार नहीं बोलते, कुमार बोलते हैं, या राज्यपाल भी बोलते थे उसको, रह चुका था। इसी प्रकार अलग अलग प्रांत को अलग अलग राज्यों कुमारों को दे दिया जाता था, जिसको राज्यपाल भी बोला जाता था। तो पांच चक्र थे, याद रखिएगा। मौर्य प्रशासन में विभाजन इस प्रकार था। अब उनको देख लेते हैं कैसे था लाइन से। तो सबसे बड़ा क्या होता था? साम्राज्य होता था, ठीक है। कितने साम्राज्य थे? एक मौर्य साम्राज्य। फिर प्रांत, कितने प्रांत थे? पांच प्रांत थे। फिर आहार, ठीक है, आहार या विषय दोनों बोला जाता है, जिसको अभी की संज्ञा में बोलते हैं जिले, जिले से तुलना करते हैं। जैसे अभी राज्य, राज्य के बाद जिले हैं, ठीक है, संभाग नहीं है, जिला है, तो उसी प्रकार आहार या विषय को जिला बोलते थे। फिर स्थानीय है, फिर द्रोणमुख है, फिर खरवाटिक है, फिर लास्ट में संग्रहण ग्राम, मतलब यहाँ से मेन संग्रहण होता था, जो भी टैक्स है, अनाज है, यहाँ से संग्रह करके यहाँ जाता था, यहाँ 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 ऐसे करके पहुँचता था साम्राज्य में। तो ये क्रम को याद रखिएगा, कहीं से भी इसको तोड़ मरोड़ के बीच से पूछ सकते हैं। साम्राज्य, प्रांत, आहार, इसको आप लोग ऐसे करके एरो बना के लिख लीजिएगा, ठीक है, लाइन से। साम्राज्य, प्रांत, आहार, जिसको विषय भी बोला जाता था, स्थानीय, द्रोणमुख, खरवांटिक और संग्रहण ग्राम, ठीक है। आगे देखते हैं, मौर्य काल में युक्त नामक पदाधिकारी के माध्यम से केंद्र और स्थानीय प्रशासन के बीच संपर्क बनाया जाता था। तो ये केंद्र हो गया और जो स्थानीय प्रशासन, इन दोनों के बीच का जो संबंध बनाने का काम कौन करता था? युक्त, युक्त नामक पदाधिकारी, युक्त, ठीक है। मौर्य काल में युक्त नामक पदाधिकारी था जो केंद्र और स्थानीय प्रशासन के बीच संपर्क बनाता था, तो इससे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। अब देखते हैं जो पांच प्रकार के हम लोग क्या पढ़े हैं प्रांत, कितने प्रांत थे? पांच। तो पांचों प्रांत का नाम आपको याद होना चाहिए और राजधानी, ठीक है। आज यहीं तक करेंगे, इसको याद कर लीजिए अच्छे से, होमवर्क है इतना को बढ़िया अच्छे से करके लाइएगा, एक क्लास और हो सकता है, ठीक है। अभी करते हैं, अभी और देखते हैं दस पंद्रह मिनट। तो सबसे पहला प्रांत है उत्तरापथ, उत्तरापथ, ठीक है, इसकी राजधानी थी तक्षशिला। तो देखिए ऊपर साइड में जितना रहा होगा वही होगा उत्तरापथ, तक्षशिला उसकी राजधानी थी। दूसरा है अवंती राष्ट्र, अवंती, अवंती की राजधानी क्या थी? उज्जैनी। तो दोनों याद हो गया, उत्तरापथ और अवंती, उत्तरापथ और अवंती, उत्तरापथ की तक्षशिला, अवंती का उज्जैनी। साथ में याद करते जाइए, नोट्स बनाइएगा तो आपको याद हो जाएगा। फिर अगला है कलिंग, कलिंग क्या है? तोसली, कलिंग की राजधानी तोसली, कल की क्लास में भी इसको पढ़ा था। फिर दक्षिणापथ, सुवर्णगिरी, देखिए दो तो ऐसी पढ़ा हुआ है, याद हो गया, उत्तरापथ और दक्षिणापथ, और अवंती और कलिंग चार हो गए, और लास्ट बच गया पांचवा प्राची, पांच पांची, पांच प्राची, ठीक है। प्राची की राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। तो ये पांचों प्रांत आपको याद होने चाहिए, पांच प्रांतों में बटा हुआ था, उत्तरापथ, तक्षशिला, अवंती, उज्जैनी, ठीक है, और आपका है कलिंग, तोसली, दक्षिणापथ, सुवर्णगिरी, प्राची, पाटलिपुत्र। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इतना याद हो गया होगा, ठीक है। चलेगा, एक और देख लेते हैं, नगर प्रशासन को भी ख़त्म कर लेते हैं, फिर आगे कल की क्लास में करेंगे। अभी दस मिनट और क्लास करते हैं, एक और टॉपिक और निपटा देते हैं, ठीक है। नगर प्रशासन, मैं एक ही दिन ज़्यादा क्लास नहीं करवा रहा हूँ, मैं चाहूँ तो एक घंटे डेढ़ घंटे क्लास करवा दूंगा, लेकिन याद नहीं होगा क्या मतलब। अभी हमारे पास पर्याप्त समय है, ऐसा हड़बड़ी नहीं है कि बीस दिन बाद पेपर है, तीस दिन बाद पेपर है, आराम से करते हैं और ऐसा तैयारी करते हैं कि हमारा सिलेक्शन तय हो, ठीक है। मैं आपको समय बर्बाद करने वाला कोई भी चीज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि जितना आपको आपके लिए सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है उतना मेरे को भी आपका रिजल्ट इंपॉर्टेंट है।
मेरे को भी रिजल्ट चाहिए, मैं इतना मेहनत करूँ तो मेरे को रिजल्ट चाहिए, रिजल्ट के लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। चलिएगा, तो अब देखते हैं नगर प्रशासन। तो मौर्य साम्राज्य में नगर प्रशासन कैसा चलता था, ठीक है। तो मौर्य काल में नगर का प्रशासन तीस सदस्यीय मंडल दिखता था, तीस सदस्य का एक मंडल बना हुआ था जो नगर के प्रशासन को देखता था, जो छह समितियों में बांटा हुआ था। छह समिति बटा है तो एक समिति में कितने सदस्य रहेंगे, पाँच, तब तो तीस सदस्य टोटल होंगे। तो देखिएगा तीस सदस्य हैं टोटल, छह समिति है और एक समिति, एक समिति में पाँच सदस्य रहेंगे, ठीक है। इसको याद करिएगा, अच्छे से समझिएगा ना, ये पूछता है पॉइंट घुमा घुमा के, कूट वाले क्वेश्चन बनते हैं, मैं जहाँ बोल दिया कूट वाले क्वेश्चन बनते हैं मतलब बनेगा, ठीक है। तीस सदस्य रहते हैं, छह समितियों में बटा है, एक समिति में पांच सदस्य रहेंगे, ठीक, कॉमन सेंस है इतना। तो अब छह समिति का नाम याद कर लीजिएगा, ये आपका लास्ट आज का होमवर्क रहेगा, याद करके ही आइएगा। प्रथम समिति उद्योग शिल्प का, ठीक है, उद्योग वाले जितने लोग हैं उनकी एक पहली समिति हो गए, पांच लोग इसमें रहेंगे। द्वितीय समिति विदेशियों की देखरेख, जो भी बाहर से यात्री आते थे, जो लेखक आते थे, जो भी घूमने आते थे, उन सब की देखरेख के लिए दूसरी समिति थी विदेशियों के लिए, इसमें पांच लोग। मतलब ये याद रखिएगा क्या क्या समिति क्या क्या काम करती थी, जरूरी नहीं एक क्रम आपको याद रखना, ठीक है। एक समिति उद्योग शिल्प के लिए, एक समिति विदेशियों के लिए, और तीसरा समिति थी जन्म मरण का लेखा जोखा करने के लिए, इसमें पांच सदस्य। चतुर्थ समिति व्यापार वाणिज्य के लिए, इसमें पांच सदस्य। पंचम समिति निर्मित वस्तुओं के विक्रय का निरीक्षण करने के लिए कि सही से बिक रहा है कि नहीं, कोई ज़्यादा टैक्स थोड़ी ले रहा है, कोई धोखाधड़ी थोड़ी कर रहा है, ठीक है, ये सब के लिए। छठी समिति थी बिक्री कर वसूल करने के लिए। तो ये छह प्रकार की समिति बनी थी और पाँच पाँच लोग सब में थे, टोटल तीस लोगों के द्वारा नगर का प्रशासन किया जाता था, टोटल तीस। इसको अच्छे से याद रखिएगा, उद्योग शिल्प, विदेशियों की देखरेख, जन्म मरण का लेखा जोखा, व्यापार वाणिज्य, निर्मित वस्तुओं के विक्रय, ताकि सही से विक्रय हो रहा है कि नहीं, और जो भी बिक्री हो रहा है उस पर टैक्स वसूलना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और मेरा समझा रहा हूँ, समझ में आ रहा है कि नहीं, मैं पढ़ाने का तरीका आप लोग बताइएगा। अगर कुछ चेंजेस करना होगा मैं चेंजेस भी कर दूंगा, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो। वैसे मेरे तरफ से मैं अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, ठीक है। मैं भी बहुत पढ़ा हूँ, सब प्रकार के सोर्स से जो कंटेंट निकला है, जो आपके लेवल का है, उसको छांट के पूरा फिल्टर करके तीन चार फिल्टर लगा के, जैसे आप इंस्टाग्राम में लगाते हो ना तीन चार फिल्टर, वैसे तीन चार फिल्टर लगा के ये फिल्टर करने के बाद ये तैयार किया गया है और इसको आपको उपलब्ध करवा रहे हैं, ठीक है। और अपने तरफ से अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ कि मैं जो भी यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो आपको समझ आ जाए, आपके दिमाग में बस जाए, पेपर में आपका बन जाए और रिजल्ट आपको मिले, आपका सिलेक्शन हो और हमें खुशी हो, हमारा पढ़ाया हुआ बच्चा आज सेलेक्ट हो। और टीचर बनने के बाद आप लोग को भूलना नहीं है ना, एक एक दिन की मेहनत आपको ध्यान रखनी है, नहीं तो हम लोग चाहते तो अभी आपको टेस्ट दे देते और जय सियावर रामचंद्र की जय कर देते, ठीक है। चलेगा, इसको कल करेंगे कि आज ही करें?
चलिए इसको बस और कर लेते हैं, फिर यहाँ न्याय व्यवस्था से कल पढ़ेंगे। चलिए तो इसको और याद कर लेते हैं। जो प्रशासन में और पदाधिकारी हैं, पदाधिकारी के नाम संबंधित आता ही है ना। तो मौर्य प्रशासन में विभिन्न समितियों के अलावा कुछ पदाधिकारी प्रशासनिक व्यवस्था बनाने में सहयोग करते थे, तो उनको देख लेते हैं। नया नाम है, ध्यान से सुनोगे। एग्रोनोमोई, जो जिलाधिकारी होता है, जिला संबंधी कार्य करता है, जो अभी की कलेक्टर, अभी के कलेक्टर से इसकी तुलना कर सकते हैं। जो जिलाधिकारी होता है, जिलाधीश भी बोलते हैं, जिला न्यायाधीश भी बोलते हैं, जिलाधीश भी बोलते हैं। तो एग्रोनोमोई, ठीक है, जो जिला संबंधी कार्य करता था। फिर एस्ट्रोनोमोई, ये दोनों में कंफ्यूजन होता है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। एग्रो, एग्रो मतलब आगे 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 वाला जो जिलाधीश सबसे आगे रहेगा, ठीक है। और एस्टोनोमोई, एस्टोनो आगे, टोनो, टोनो मतलब नगर के अधिकारी रहेगा, नगर संबंधित काम करेगा, ठीक है। महामात्र, ये उच्च नगर प्रशासन अधिकारी रहेगा जो नगर संबंधित कार्य करेगा। तो लाइन से ऐसे क्रम से जमा हुआ है मान के चलिए। प्रतिवेदक, जो सम्राट को सूचना देने वाला अधिकारी रहता है उसको प्रतिवेदक बोलते हैं, वही प्रतिवेदन बना के देता है, इसलिए प्रतिवेदक बोलते हैं, ठीक है, नाम से ही स्पष्ट है। फिर है ग्रामिक, ग्रामिक क्या होता है, ग्राम का जो मुखिया होता है उसको ग्रामिक बोला जाता है। नायक, जो नगर का मुख्य अधिकारी होता है उसको नायक बोलते हैं। तो ये दोनों को याद रखिएगा, ग्रामिक और नायक। ग्रामिक किसको बोलते हैं, जो ग्राम का मुख्य होता है उसको ग्रामिक बोलते हैं, नगर का जो मुख्य अधिकारी होता है उसको नायक बोलते हैं। मध्यम महामात्र, मध्यम महामात्र मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नया है। नारी संरक्षण अधिकारी, जो गर्ल्स महिलाएँ वुमेन है, ठीक है, जो महिलाओं के संरक्षण के लिए जो अधिकारी रहता था कि आपके राज्य में प्रांत में देखना है कि किसी प्रकार का अन्याय ना हो, मतलब इस समय मान के चल सकते हैं अगर एक समिति बनी, एक अधिकारी रखा गया, मतलब महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी रही होगी, ठीक है। तो मेंस वेंस में जब आता है तो ये सब पॉइंट को ध्यान दे के लिखना पड़ता है। लेकिन अभी आपको पीएचडी नहीं करना है, नहीं आपको CG PSC mains देना है, आपको बस वनडे एग्जाम के लेवल पे, शिक्षक भर्ती लेवल पे तैयारी करना है। तो बस यही याद रखिएगा, मज्झिम महामात्र ये क्या होता था, नारी संरक्षण अधिकारी होती थी, ठीक है। रूपदर्शक, ये रूप मतलब क्या मुद्रा होता है ना, वो वाला नहीं, आपके दर्शन वाला नहीं है। रूपदर्शक मतलब मुद्राओं का परीक्षण करने वाला अधिकारी, ठीक है, जो से ओरिजिनल है कि नकली है, डुप्लीकेट, ये सबको चेक करता था ना, उसको रूपदर्शक बोलते थे। तो रूपदर्शक किसको बोलते हैं, मुद्राओं का परीक्षण करने वाले अधिकारी को, ठीक है। इसको याद रखिएगा नोट को। यूनानी लेखकों ने जिलाधिकारी को एग्रोनोमोई, नगर अधिकारी को एस्ट्रोनोमोई कहा है। जो हम लोग पढ़े हैं ना, उसको कौन बोला है, तो यूनानी लेखकों ने बोला है, जो पढ़ लिया हम लोग, जिलाधिकारी को एग्रोनोमोई और नगर अधिकारी को एस्ट्रोनोमोई। अब कल आगे आगे करेंगे न्याय व्यवस्था को, ठीक है। थोड़ा सा मेरा भी गला में दिक्कत है, आवाज़ आपको पता चल रहा होगा बैठ जा रहा है, धीरे धीरे आ जाएगा फ्लो में, अभी ज़्यादा लंबा क्लास लेने का आदत नहीं था।
ठीक है। तो मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आप लोग भी मेहनत कीजिए, मेरा साथ दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा पूरा बैच को शेयर कीजिए। पूरे छत्तीसगढ़ में एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना दीजिए जो केवल छात्र केंद्रित हो। आप लोग पढ़ते हो ना, तो ये भी क्लास छात्र केंद्रित मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप जो बोलोगे वही होगा क्लास में, जो क्लास बोलोगे, जैसा पढ़ाने बोलोगे, जो चीज़ चाहिए आपको सिलेक्शन बस चाहिए। आप लोग भी बोलो कि मेरे को भी सिलेक्शन चाहिए, सर को भी सिलेक्शन देना है हमको, ठीक है। तो जो भी आपको ज़रूरत हो मेरे को बताइए, मैं आपको हर चीज़ करूँगा। आप लोग भी सहयोग कीजिए, छत्तीसगढ़ सबसे बेस्ट बैच बनाना है इसको, ठीक है। तो पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ, इसमें एस एम एस और कॉल करके आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए जिन लोग नहीं जुड़े हैं, ठीक है। और किसी को फीस का दिक्कत हो तो मेरे से एक बार फ़ोन में बात कर लीजिएगा, डायरेक्ट मेरे पे ही कॉल लगाओगे तो मेरे से बात हो जाएगी इस नंबर में, पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ। बाकी किसी की समस्या नहीं होनी चाहिए। डी एड बी एड लाखों रुपये में किए हो आप लोग। दो हज़ार तेईस में दो सौ प्लस चयन था, इस बार कम से कम दस गुना, दो हज़ार प्लस से भी ज़्यादा मेरे को चयन चाहिए। और मैं बहुत मेहनत करने के लिए तैयार हूँ, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो बस आप लोग प्लेटफॉर्म को इतना बड़ा कर दीजिए, अभी सात सौ लोग होंगे मेरे ख्याल से सभी बैच मिला के, तो इसको जल्दी जल्दी बढ़ाइए यार, मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक है। और जितना बड़ा प्लेटफॉर्म होगा और टीम मेंबर रखेंगे और ज़्यादा आप लोग मेहनत करेंगे, ठीक है। तो चलिएगा, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट. क्लास को शेयर जरूर कीजिएगा। और आपको एक होमवर्क भी दिया था, क्या होमवर्क दिया था मैं याद दिला देता हूँ। आपको बताना है फौजदारी मामले, दीवानी मामले दोनों कौन कौन से होते हैं, ठीक है। इसके बारे में जो भी पता रहा है कमेंट बॉक्स में डालिएगा, ठीक है। दूसरा आप लोग फीडबैक भी डालिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक, क्लास कैसा लगा। तीसरा आपको शेयर करना है इस क्लास को अपने व्हाट्सअप स्टेटस में। आप सभी का स्टेटस दिखता है यार, आप लोग थोड़ा सा दो मिनट समय नहीं देते हो, आप लोग का स्टेटस देखता है। जब हम लोग देखते हैं ना कि आप लोग स्टेटस डालो तो अलग से खुशी होती है कि बच्चे भी सपोर्ट कर रहे हैं, बच्चे भी चाहते हैं कि प्लेटफॉर्म बड़ा बने और उनका सिलेक्शन हो। तो आप लोग अपने व्हाट्सअप स्टेटस में शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ठीक है। बस इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं कल की क्लास में। कल टेस्ट भी होगा, कोशिश करेंगे क्लास से पहले भी टेस्ट डाल जाए और लंबा समय रखेंगे टेस्ट का, ताकि कल वाला जो क्लास होगा उसको देखने के बाद अटेम्प्ट करिएगा, ठीक है। चलिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ऑल द बेस्ट. सहायक शिक्षक में पर्यावरण स्टार्ट हो रहा है, उसको भी देख लीजिएगा। अपडेट नहीं करा, मैं बारह बोल रहा हूँ, आप सिक्स नाइन्टी नाइन वाले में भी जुड़िए शिक्षक वाले, ताकि पर्यावरण का छोड़ बाकी सभी आपके काम ही आएंगे, ठीक है। चलेगा।